वेल्कम बैक दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे वशीकरण के इस चैनल में आज मैं आपके लेकर आई हूँ एक पावरफुल तांत्रिक वशीकरण क्रिया जिससे आप किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं जी हां दोस्तों तो हमारे इस वीडियो को ध्यान स समस्या चाहे कैसी भी हो आपको मिलेगा तुरंत समाधान पती पत्नी में अनबन प्रेमी प्रेमिका का आपस से रूट जाना प्रेम विवाह में अडचन सौतन से चुटकारा दुश्मन का खात्मा तलाक रोकना चाहते हैं या करवाना चाहते हैं दो लोगों को अलग करना चाहे वो बिजनस में हो या फिर वो घर पर हो बस आपको करना है एक फोन और आपका समाधान मिलेगा आपको जी हां, all problems are solved by Aghori Baba Ji, any problem in your life, he can solve all your problems within 10 minutes, he can get result, he is a specialized Aghori Baba Ji, so he can solve husband wife problems, love marriage problem, green card problem, visa problem, all your problems in your family और outside your family, he can give you a solution in just 10 minutes, so call करें Aghori Baba Ji को और पाएं सभी समस्याओं का समाधान, दोस्तों, आज मैं आपको Aghori Baba Ji की तरप से ही एक ऐसा वीडियो बताने जा रही हूँ, जिसमें आप चॉकलेट से कर सकते हैं किसी का भी वशी करन, जिहां चॉकलेट खिलाकर आप किसी को भी अपने वश में कर पाएंगे, चाहे वो कोई भी हो, कोई महिला हो, कोई पुरुष हो, कोई लड़की हो, या फिर आपके घर का कोई सदस्य हो, अगर आपके माबाप आपकी बात नहीं सुन रहे हैं, आपकी बात नहीं मान रहे हैं, तो आप अपने माबाप को भी अपने वश में कर पाएंगे, जी हां कुंडली दोश हो, या फिर पती-पत्नी का अनबन हो, प्रेम संबंधित सवस्या हो, दुश्मन से चुटकारा पाना चाहते हैं, या फिर सौतन से, प्रेम विवाह करना चाहते हैं अगर, तो उसकी लिए भी आप हमें कॉल कर सकते हैं, हर मुश्कल से मुश्कल समस्या का पक्का समाधान आपको मिलेगा हमारे नमबर पर, तो दोस्तों हमारे नमबर पर कॉल लगाईए और समस्या का समाधान पाईए, चौकलेट से वशी करन कैसे किया जाता है, यह जानने के लिए हमारे विडियो को अंत तक जरूर क्योंकि मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा ही तरीका जिससे आप किसी को भी चॉकलेट खिला के अपने वश में कर सकते हैं दोस्तों बहुत ही आसान क्रिया है इसे आप मंगलवार के दिन कीजिए हफते में मंगलवार का दिन ऐसा माना जाता है कि इस दिन अगर तांतरिक क्रियाएं की जाएं तो वो आपको जादा फल देती हैं अगर आपके पास मंगलवार का समय ना हो तो आप इसे शनिवार के दिन भी कर सकते हैं जी हां तो सबसे पहले रात को दस बजे से लेकर दो बजे के बीच में आपको ये क्रिया करनी है और उससे पहले आपको नहाध होकर स्वच कपड़े पहन लेने हैं और पूरब दिशा की तरफ मुख करकर बैठ जाना है अपने सामने आपको एक दिया जला लेना है सरसों के तेल का दिया आपको जलाना है और उसके बाद आपको बैठना है और अपने हाथ में आपको एक चॉकलिट ले लेनी है चॉकलिट आप कोई भी ले सकते हैं जो भी उस व्यक्ति को पसंद हो अगर आप वो चॉकलिट ले ल और उसके बाद आपको मंतर का उचारण करना है दोस्तों आपको मंतर का उचारण 521 बार करना है और इस मंतर का उचारण करने के बाद आपको चॉकलेट के उपर फूकना है यानि कि जब भी आप मंतर पढ़ेंगे तो हर सौवी बार में आपको चॉकलेट के उपर फूक देन इस तरह से आप 5 बार चॉकलेट के उपर फूकेंगे और अंत में जो 21 बार बच जाएगा तो आपको 21 बार में हर बार इस चॉकलेट के उपर फूकना है याने की करीब करीब आप 26 बार चॉकलेट के उपर फूकेंगे और इस तरह से आपकी जो चॉकलेट है वो अभिमंतरित हो जाएगी आपको इस चॉकलेट को अगले 24 घंटे के अंदर अंदर उस व्यक्ति को खिला देना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं तो अगर आपने जैसे मंगलवार की शनिवार को या फिर अगर आप मंगलवार या आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो आसानी से हल हो जाएगी दोस्तों ये मंतर क्या है इसे जानने के लिए आपको हमारे नंबर पर कॉल करना होगा हमने ये मंतर अपने वीडियो में नहीं दिया है जिन लोगों को सच में इस मंतर की जरूरत है सिर्फ उन्हीं लोगों को ये मं मंतर मिलेगा तो आप हमारे नंबर पर कॉल लगाईए और इस मंतर की जानकारी ले लिजिए धन्यवाद दोस्तों